जिस तरह से हिंदू के लिए चार धाम की यात्रा सबसे पावन मानी जाती है उसी तरह मुसल्मानों का सबसे पाक धार्मिक स्तर काबा माना जाता है कुरान में बताया गया है कि हर मुसल्मान को अपनी जिन्दगी में कम से कम एक बार मक्का की यात्रा जरूर करनी चाहिए क्योंकि मक्का में ही काबा है जिसे खुदा का गहर माना जाता है इबादत के दोरान हमेशा कावा की दिशा में मूह करके नमाज अदा की जाती है इन दिनों मुसल्मानों का सबसे पवित्र महिना रमजान चल रहा है कहते हैं कि अल्लापाक ने सारी आस्मानी किताबे रमजान के महिने में ही उतारी है ऐसे में नमास पढ़ने में अक्सर किबला की दिशा का पता करना मुश्किल हो जाता है नमास पढ़ने की दिशा जानने के लिए या तो लोगों से पूछना पड़ता है या फिर कमपास का स्तमाल किया जाता है लेकिन गूगल अब एक ऐसा फीचर लेके आया है जिसकी मदद से आप कहीं भी बैट कर अपने स्मार्टफोन से किबला की दिशा जान सकते हैं जी हाँ, गूगल का किबला फाइंडर एक Augmented Reality पर अधारित वैब एप है जो स्मार्टफोन का कैमरा यूज़ करके किबला की दिशा बताता है गूगल की ये किबला फाइंडर सर्विस आज से ही शुरू हो गई है और सबसे दिल्चस बात ये है कि ये रमजान के बाद ही जारी रहेगी तो अगर आपको भी किबला की दिशा का पता लगाना है तो आप भी इस एप की मदद से और बड़ी अस्तानी से सही दिशा में बैट कर अपनी नमाज अधा कर सकते हैं न्यूज एक्सप्रेस की रिपोर्ट